हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 4 नवंबर 2023 और 4 नवंबर 2023 से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो बिना देरी करे वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम कर लेते हैं लास्ट क्लास का रिवीजन। तो लास्ट क्लास में आपने हमारे साथ डिस्कस किया था कि यूनेस्को के द्वारा किस शहर को प्रथम साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की गई है, तो इसका सही आंसर है कोझिकोड। फिर है किस शहर को संगीत का शहर ये नाम दिया गया, तो ये नाम दिया गया है ग्वालियर को। उसके बाद है सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले गेंदबाज वनडे क्रिकेट मैच में ये कौन बने हैं, तो सही आंसर है शाहीन अफरीदी। नई दिल्ली में 16वीं शहरी गतिशीलता भारत सम्मेलन का उद्घाटन तो ये किया है हरदीप सिंह पुरी ने। 1 नवंबर 2023 को भारत के 8 राज्यों ने अपना स्थापना दिवस मनाया है। वहीं बात करें भूटान की, तो भूटान जो है वो आवारा कुत्तों की नसबंदी करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। नंदिनी दास की बात करें तो देखिए 2023 के लिए ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज से इन्हें सम्मानित किया गया है। योगी आदित्यनाथ ने 3 दिवसीय राज्य स्तरीय श्री अन्न महोत्सव का उद्घाटन ये किया है उत्तर प्रदेश के अयोध्या में। वहीं बात करें रोहिणी नैयर पुरस्कार की, तो इसे सम्मानित किए गए हैं Dinanath Rajput. Wild life photographer of the year का पुरस्कार तो ये मिला है विहान तलिया को, जो कि बेंगलोर से हैं। तो देखिए ये था आपका लास्ट क्लास का रिवीजन। अब देखिए आप डेली बहुत अच्छे कमेंट करते हैं, आप पूरा आंसर लिख के बताते हैं। जो भी आपसे मैं पूछती हूँ क्लास के बीच में उसका भी आंसर आप बहुत अच्छे से कमेंट सेक्शन में बताते हैं। तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि ऐसे आप पार्टिसिपेट कीजिए और जितना बेस्ट से बेस्ट आंसर है वो आप देने की कोशिश करिए। अब देखिए इसमें काफ़ी सारे लोगों ने काफ़ी अच्छे जो है आंसर्स लिखे हैं, जिसमें से जैसे कि जया पांडे हैं, यहाँ पर अनीता सिंह हैं, करीना, ठीक है। तो इन्होंने काफ़ी अच्छे जो है ये आंसर लिखे हैं। तो मैं आप लोगों से भी एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप भी जितना ज़्यादा हो सके उतना आप कमेंट करिए और अपने आंसर्स को बेहतरीन तरीके से लिखिए। देखिए इसमें मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, बस ये है कि आपका जो रिवीजन है वो काफ़ी अच्छे से हो जाएगा। जितना आप लिख के कोई चीज़ याद रखते हैं ना, तो वो आपको लॉन्ग टर्म के लिए याद रहती है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ और सबसे पहला आज का क्वेश्चन है हमारे इस वीडियो का कि हाल ही में मशरूम की एक नई प्रजाति की खोज की गई है। तो आपसे पूछा गया कि ये नई प्रजाति की खोज ये कहाँ पर की गई है, तो देखिए इसका सही आंसर है वेस्टर्न घाट की। वेस्टर्न घाट यानी कि पश्चिमी घाट पर मशरूम की एक नई प्रजाति की खोज की गई है। तो ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। अब देखिए हाल ही में पश्चिमी घाट में मशरूम की नई प्रजाति की खोज की गई है। पश्चिमी घाट देश के पश्चिमी तट पर गुजरात से तमिलनाडु तक सोलह किलो सोलह सौ किलोमीटर लंबाई में विस्तृत है। यह खोज जवाहरलाल नेहरू उष्णकटिबंधीय वनस्पति उद्यान एवं अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों के द्वारा की गई है। जवाहरलाल नेहरू की बात करें तो देखिए उष्णकटिबंधीय वनस्पति उद्यान एवं संस्थान ये जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये केरल में है। और ये जो नई मशरूम खोजी गई है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है कैंडलोमाइसिस एल्बो स्वेमोमस। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे नाम, क्योंकि आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं कि अभी इस ये नाम आपको दे देंगे और आपसे पूछेंगे हाल ही में चर्चा में रहा ये नाम, ये किस चीज़ से संबंधित है। तो आप ध्यान रखेंगे ये एक प्रकार की मशरूम है जो कि वेस्टर्न घाट में पाई गई है। ठीक है, अब देखिए मैप में आप समझने की कोशिश कीजिए कि जो आप इंडिया का मैप देखेंगे तो उसमें जो इधर वाला आपका हिस्सा रहता है ये है आपका पश्चिमी घाट, और दूसरी तरफ का जो हिस्सा रहता है ये है आपका ईस्टर्न घाट। ठीक है, तो देखिए एक ये जैसे इंडिया का मैप आपका हो जाएगा तो इधर वाला हिस्सा ये आपका हो जाएगा कौन सा, वेस्टर्न घाट, और ये है आपका पूरा ईस्टर्न घाट। देखिए अलग अलग स्टेट में इनका कुछ अलग अलग नाम है। ठीक है, तो वैसे ही अगर हम बात करें मालाबार कोस्ट की तो बेसिकली वेस्टर्न घाट में ये है, और जो केरला वाला पूरा तट रहता है ये आपका कहलाता है मालाबार तट। वहीं बात करें कोरोमंडल तट की तो देखिए ईस्टर्न घाट में ये आता है, यानी कि पूर्वी घाट में, और तमिलनाडु वाला एरिया इसके अंदर कवर होता है। ठीक है, तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको इस क्वेश्चन से याद रखनी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में अपने सभी जिलों में हॉल मार्किंग केंद्र वाला पहला राज्य ये कौन सा बना है? तो देखिए अभी हाल ही में आ, सभी जिलों में हॉलमार्क के केंद्र वाला पहला राज्य ये बन गया है केरल। तो ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए इडुक्की में हॉलमार्किंग केंद्र के उद्घाटन के साथ केरल अपने सभी चौदह जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। तो देखिए बात करें केरल की तो राजधानी है तिरुवनंतपुरम, मुख्यमंत्री हैं यहाँ के पिनरई विजयन, राज्यपाल तो ये आरिफ मोहम्मद खान। और ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि केरल में नेशनल पार्क यहाँ पर कौन सा स्थित है। वहीं कुछ डिस्कस कर लेते हैं केरल की करंट अफेयर। तो देखिए केरल के राज्य सरकार ने सर्वाइकल कैंसर की रोकथाम के लिए टीकाकरण कार्यक्रम शुरू करेगी। ओनम की बात करें तो सबसे शुभ दिन धीरू ओनम केरल में मनाते हैं। भारत में पहली बार सोलर बोट की शुरुआत ये है सूर्यांशु। और मालाबार नदी महोत्सव का नौवां संस्करण ये भी शुरू हुआ है कहाँ पर, केरल में। ठीक है, तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको इस क्वेश्चन से ध्यान रखनी है। देखिए अदर ऑप्शन को अगर मैं डिस्कस करूं तो यहाँ पर डिस्कस करते हैं पश्चिम बंगाल को। तो देखिए देश की पहली, यहाँ पर देश की पहली अंडर वाटर जो मेट्रो ट्रेन है ये कहाँ पर शुरू की जाएगी, ये की जाएगी पश्चिम बंगाल में। और इस साल के लास्ट तक ये वेस्ट बंगाल कोलकाता में चलाई जाएगी। किस नदी पर, तो ये है हुगली नदी में। तो ये भी ध्यान रखिएगा, इस साल के लास्ट तक ये शुरू की जाएगी हुगली नदी में। राजस्थान की बात करें तो देखिए सीएनजी से चलने वाली देश की पहली टॉय ट्रेन ये राजस्थान में शुरू होगी। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो देखिए उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में अभी हाल ही में वाटर यूनिवर्सिटी जो है ये खोली जाएगी। ठीक है, तो वाटर वाटर यूनिवर्सिटी के बारे में भी आपको ध्यान रखना है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। डब्ल्यू एच ओ की दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की रीजनल डायरेक्टर ये कौन चुनी गई हैं? तो देखिए बात करें डब्ल्यू एच ओ की दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की रीजनल डायरेक्टर, तो ये बनी है Saima Wazed. Option number C आप यहाँ पर याद रखेंगे। तो ये है साइमा वाजेद जो बनी है डब्ल्यू एच ओ की दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की रीजनल डायरेक्टर। अब देखिए साइमा वाजेद की बात करें तो ये बांग्लादेश के जो प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है शेख हसीना, उनकी बेटी हैं और उन्हें विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र यानी कि साउथ ईस्ट एशिया रीजन का नया क्षेत्रीय निदेशक के रूप में नामित किया गया है। डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो छिहत्तरवें सत्र के दौरान ये चुनाव हुआ है। वह डॉक्टर पूनम खेत्रवाल सिंह की जगह लेगी और डॉक्टर पूनम की बात करें तो ये भारतीय हैं और इस पद पर पहुंचने वाली पहली महिला भी है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो स्थापना हुई थी 1948 7 अप्रैल को। मुख्यालय इसका जनेवा स्विट्जरलैंड में और यहाँ के महानिदेशक तो यह टेड्रोस अधानोम घेब्रेयसस, ठीक है, तो ये नाम भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब अदर ऑप्शन को मैं डिस्कस कर लेती हूँ। तो देखिए मनसुख मंडाविया की बात करें तो ये कौन है? तो ये अभी हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, ठीक है। और एक पार्टनरशिप प्रोग्राम है जिसका नाम है स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड, उसके अध्यक्ष भी कौन है? तो ये मनसुख मंडाविया ही हैं। अरिंदम बागची की बात करें तो देखिए यूएन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो ये हैं अरिंदम बागची। वहीं बात करें अमित क्षत्रिय की तो देखिए भारतीय मूल के हैं ये, और जो अमेरिकी स्पेस एजेंसी है नासा, तो उसमें मून टू मार्स उस प्रोग्राम के ये प्रमुख हैं, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, मून टू मार्स एक इनका प्रोग्राम है, उसके प्रमुख कौन है? तो यह अमित क्षत्रिय। और यहाँ पर आपसे पूछे डब्ल्यू एच ओ की दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की रीजनल डायरेक्टर, तो ये कौन है? साइमा वाजेद। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश अकेडमी पुस्तक पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? ये कल भी आपका क्वेश्चन हुआ था, तो सही आंसर है इसका Nandini Das, option number D. Nandini Das की बुक है quartering India, England, Mughal India and the origin of empire. इसी को ब्रिटिश अकेडमी बुक प्राइज 2023 प्रदान किया गया है। ब्रिटिश अकेडमी पुस्तक पुरस्कार की बात करें तो साहित्य के क्षेत्र में दिए जाने वाला पुरस्कार है, जिसकी स्थापना हुई थी 2013 में। प्रदानकर्ता तो यह ब्रिटिश अकेडमी, और ब्रिटिश अकेडमी पुस्तक पुरस्कार को पहले नाइफ अल रोघन पुरस्कार के रूप में भी जाना जाता था। अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए सुधा मूर्ति की बात करें तो अभी हाल ही में ग्लोबल इंडियन अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला, तो ये कौन है? सुधा मूर्ति। नरगिस मोहम्मदी की बात करें तो ईरान से हैं और अभी इन्हें नोबल पीस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा दिसंबर में। और जॉन फोसे की बात करें तो लिटरेचर के क्षेत्र में नोबेल पीस प्राइज़ मिलेगा जॉन फोसे को। अगला प्रश्न है, वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2023 के लिए भारतीय विजेता का नाम आपको बताना है। तो देखिए वैश्विक शिक्षक पुरस्कार की बात करें तो ये कौन है, तो इस साल का ये अवार्ड मिला है दीप नारायण नायक को। तो ऑप्शन नंबर सी आप यहाँ पर याद रखेंगे कि इन्हें मिला है ग्लोबल टीचर अवार्ड 2023 का अवार्ड। तो ऑप्शन नंबर सी आपको यहाँ पर याद रखना है। देखिए वह वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2023 के शीर्ष 10 फाइनलिस्ट में से एक है। विजेताओं को अवार्ड के रूप में कुल एक मिलियन यानी कि 10 लाख अमेरिकी डॉलर मिलेंगे। और विजेता के बारे में अगर हम जानें तो देखिए दीप नारायण नायक ये पश्चिम बंगाल के आसनसोल जिले के जमूरिया में तिलका मांझी आदिवासी के प्री प्राइमरी स्कूल में टीचर हैं और कोविड नाइन्टीन जो लॉकडाउन के दौरान शिक्षा में उनके असाधारण प्रयासों के लिए उन्हें टीचर्स ऑफ द स्ट्रीट की उपाधि भी मिली थी। उस दौरान इन्होंने सड़क किनारे घरों की दीवारों पर ही ब्लैक बोर्ड बना दिया था और उनका मकसद एजुकेशन के डिजिटल विभाजन को समाप्त करना था। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इस बार का जो ये मिला है वैश्विक शिक्षक पुरस्कार तो ये मिला है दीप नारायण नायक को। आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो ज़रूर याद रखिएगा। अदर ऑप्शन को डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए रंजीत सिंह दिसाले की बात करें तो ग्लोबल टीचर अवार्ड पाने वाले ये पहले व्यक्ति थे। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा कि पहले व्यक्ति थे जिन्हें ये मिला था रंजीत सिंह दिसाले को ग्लोबल टीचर अवार्ड। वहीं बात करें रतन टाटा की तो देखिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से इन्हें सम्मानित किया गया है जो कि ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च सम्मान है। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखेंगे। पूर्णिमा देवी बर्मन की बात करें तो देखिए यूएन का एक इन्वायरमेंट प्रोग्राम है, उसके द्वारा इन्हें चैंपियन ऑफ द अर्थ, ठीक है, चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया गया था 2022 में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है, हाल ही में दुनिया की पहली यात्री फ्लाइंग टैक्सी EH21S को किसने मंजूरी प्रदान की है? तो देखिए अभी हाल ही में दुनिया की पहली यात्री फ्लाइंग टैक्सी है जिसको मंजूरी अभी हाल ही में दी है बेसिकली चाइना ने। तो ऑप्शन नंबर डी आप यहाँ पर याद रखेंगे। ठीक है, कि दुनिया की पहली यात्री फ्लाइंग टैक्सी है EH21S और इसको मंजूरी प्रदान की है चाइना ने। तो ऑप्शन नंबर डी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए हाल ही में विश्व की पहली यात्री फ्लाइंग टैक्सी को प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ है और चीन की कंपनी एहांग ने AH216S नाम की यह एयर टैक्सी लॉन्च की है और यह एक बार में दो पैसेंजर को ले जा सकती है। अब यहाँ पर बात आई है चाइना की, तो जान लेते हैं थोड़ा चाइना के बारे में। तो राजधानी है इसकी बीजिंग है, मुद्रा है यहाँ की चीनी युआन और राष्ट्रपति तो ये है इसके जी जिनपिंग। और देखिए युआन के साथ साथ रेनमिनबी भी, भी यहाँ पे जो करेंसी है वो यूज़ होती है। ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे। चाइना की बात कर लेते हैं तो देखिए भारत और चाइना के बीच में जो लाइन है इसको हम जानते हैं मैकमोहन के नाम से।
पॉपुलेशन के मामले में अभी ये दूसरे नंबर पर है क्योंकि इंडिया जो है वो पहले नंबर पर आ चुका है अभी population wise. Hand in hand exercise की बात करें तो ये भी किसके बीच में होती है? चाइना भारत के बीच में होती है hand in hand in hand exercise, ठीक है। और बीजिंग में ही आपको हेडक्वार्टर देखने के लिए मिलेगा एस सी ओ का, ठीक है। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से ध्यान रखनी है। तो दुनिया की पहली यात्री फ्लाइंग टैक्सी ये आ, किसने मंजूरी प्रदान की है? तो ये की है चाइना ने। जर्मनी से हम जानेंगे कि पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन ये किसने लॉन्च की है? जर्मनी ने। जापान की बात कर लेते हैं तो देखिए भारत में जापान की सहायता से ही बुलेट ट्रेन की शुरुआत की जाएगी। कहाँ पर? अहमदाबाद से मुंबई के बीच में, ठीक है, चलने वाली है। वहीं बात करें रशिया की तो यहाँ से आप जान सकते हैं कि रशिया से missile S four hundred missile की और साथ में A K two zero three assault rifle, ठीक है, ठीक है, इन दोनों की डील है रशिया से। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से रिलेट कर सकते हैं। फिर आपका अगला प्रश्न है, कौन भारत का कौन सा विश्वविद्यालय अपना खुद का उपग्रह जिसका नाम है S S A M U sat launch करेगा? तो देखिए S S A M U sat ये लॉन्च करेगा अपना खुद का कौन सा विश्वविद्यालय, तो इसका नाम है, तो देखिए नाम से ही पता चल रहा है ए एम यू यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे कि इसी ने अपना पहला आ, पहला नहीं आप कह सकते हैं कि खुद का उपग्रह S S A M U sat launch करेगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो देखिए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की बात करें तो अपना पहला उपग्रह S S A M U sat विकसित कर रहा है, जिसकी भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र द्वारा मंजूरी प्रदान कर दी गई है। इस उपग्रह का नाम ये अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक सैयद अहमद खान के नाम पर रखा गया है, जिसका उद्देश्य सैटेलाइट का उपयोग कर भारत के सबसे गरीब जिलों में आर्थिक विकास का अध्ययन करना। तो ध्यान रखेंगे कि S S A M U sat ये लॉन्च करेगा Aligarh Muslim university. Other option को डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में पहली आ, महिला चांसलर ये नियुक्त हुई हैं कौन? कर्णम मल्लेश्वरी, जो कि भारत से हैं, ठीक है। वहीं बात करें बनारस विश्व हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि बी एच यू की, तो यहाँ पर आप ये याद रख सकते हैं कि 125 स्मार्ट क्लास रूम वाला पहला जो यूनिवर्सिटी थी ये दुनिया की, ये कौन सी थी? ये बी एच यू है। और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर अभी हाल ही में तंजानिया की राष्ट्रपति जिनका नाम है सामिया सुलू हसन, इन्हें मानद उपाधि सम्मानित किया गया है और ऐसा पाने वाली ये पहली महिला बन गई हैं, ठीक है। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं जे एन यू से। अगला प्रश्न है, हाल ही में मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती है? तो देखिए बात करें मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स तो ये जीती है मैक्स वेस्टेपन ने। तो ऑप्शन नंबर सी आप यहाँ पर याद रखेंगे।
तो अदर हम कुछ और इंपॉर्टेंट ग्रैंड प्रिक्स को देख लेते हैं। तो देखिए इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 ये जीती है मार्को बेजेंजी ने। सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स की बात करें तो कार्लोस सेंच, मैक्स वेस्टेपन ने जीती है Italian grand prix. Dutch grand prix की बात करें तो ये भी मैक्स वेस्टेपन ने। बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स की बात करें तो ये भी मैक्स वेस्टेपन ने। ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स की बात करें तो ये भी मैक्स वेस्टेपन ने ही जीती है। अब देखिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि मैक्स वेस्टेपन ये किस आ, कार के ड्राइवर हैं, ठीक है। लियोनल मेसी की बात करें तो देखिए अभी न्यूज़ में थे क्योंकि आठवीं बार इन्होंने बैलन डी अवार्ड ये हासिल किया है, ठीक है। अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं, वहाँ के स्टार फुटबॉलर हैं। क्रिस्टियानो क्रिस्टियानो रोनाल्डो की बात करें तो ये पोर्तुगीज से हैं और ये भी वहाँ के स्टार फुटबॉलर हैं। और अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एक एथलीट के क्रम में तो सबसे ऊपर कौन है? रोनाल्डो हैं। लुइस हैमिल्टन की बात करें तो ये भी फार्मूला वन के ड्राइवर हैं जो कि इंग्लैंड से हैं और ड्राइवर हैं किसके? मर्सिडीज़ के, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। अगला प्रश्न है आपका, चौवनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यानी कि I F F I के अंतर्राष्ट्रीय जूरी पैनल का प्रमुख किसे बनाया गया है? तो ये बनाए गए हैं Shekhar Kapur. Option number A आप यहाँ पर याद रखेंगे। अब देखिए I F F I के चौवनवें संस्करण का आयोजन ये 20 से 28 नवंबर 2023 तक गोवा में आयोजित होगा और ये जूरी अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता और महोत्सव में किसी निर्देशक की सर्वश्रेष्ठ डेब्यू फीचर फिल्म के पुरस्कार के लिए प्रविष्टियों के मूल्यांकन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। अन्य सदस्य की बात करें तो जॉस लुइस एल्किन ये सिनेमेटोग्राफर हैं, जेरोम पेलॉट ये फिल्म निर्माता हैं, कैथरीन डुसार्ट तो ये फिल्म ये भी फिल्म निर्माता, हेलन लीक तो ये भी फिल्म निर्माता हैं। तो देखिए I F F I की बात करें तो हर साल की तरह ये इस बार भी कहाँ हो रहा है? ये गोवा में हो रहा है। तो इसमें जो जूरी पैनल के प्रमुख हैं ये कौन है? शेखर कपूर। माइकल डगलस की बात करें तो देखिए इसी फिल्म फेस्टिवल में जो ये हो रहा है आपका फिल्म फेस्टिवल, इसी में जो Satyajit life time achievement award है, Satyajit life time achievement award सम्मानित किए जाएंगे कौन? माइकल डगलस। और लास्ट टाइम सम्मानित किए गए थे कार्लोस सोरा। जीवन चिरंजीवी की बात करें तो देखिए जो तिरपनवा I F F I हुआ था तो उसमें Indian film personality of the year इससे सम्मानित कौन हुए थे? तो ये हुए थे चिरंजीवी। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है आप सभी के लिए, विश्व सहकारी दिवस ये कब मनाया गया है? तो विश्व सहकारी दिवस की बात करें तो ये मनाया गया है एक नवंबर को। ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे। तो देखिए विश्व सहकारी दिवस की स्थापना 1977 में उत्तरी अमेरिकी सहकारी सोसाइटी के द्वारा की गई और इसके बाद पूरी दुनिया में यह दिवस आयोजित किया जाने लगा था। वैश्विक आबादी का लगभग 22% सहकारी है और यह संख्या बढ़ सकती है, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। और वेजिटेरियन डे सेलिब्रेट किया गया है एक नवंबर को।
अब हम आगे डिस्कस करेंगे कि वनडे विश्व कप इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं, तो ये बन गए हैं Mohammed Shami, option number C. देखिए वनडे विश्व कप में भारत की ओर से मोहम्मद शमी सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं और उसके बाद जहीर खान और जवागल श्रीनाथ हैं, दोनों ने चवालीस चवालीस विकेट लिए हैं। उसके बाद इस लिस्ट में तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह का नाम आता है, जिन्होंने अभी तक तैंतीस विकेट लिए हैं। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कुछ स्टैटिक रिवीजन को। तो देखिए कंगारुओं के देश को हम जानते हैं ऑस्ट्रेलिया को। मानव विकास सूचकांक ये जारी करता है यूएनडीपी। विश्व जनसंख्या दिवस तो ये मनाते हैं ग्यारह जुलाई को। कमेंट में आप बताएंगे किसकी इस बार की थीम क्या थी। हिडकल परियोजना तो ये है घाटप्रभा नदी पर। गारो खासी और जयंतिया ये है मेघालय में। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा तो यह है सुंदरवन डेल्टा। मंगल की परिक्रमा कक्षा में जाने वाला प्रथम एशियाई देश तो यह है भारत। मोम मिशन हुआ था, ध्यान रखेंगे। यूरेन यूरेनस की खोज किसने की है तो ये की है हर्सेल ने। पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या तो ये है एक, जो कि कौन सा है चंद्रमा, जो कि न्यूज़ में था because of Chandrayaan three. Uttar Pradesh में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित किसने की है, कहाँ पर है तो यह बेतवा नदी पर। ठीक है, तो मैंने आपके साथ डिस्कस किया करंट अफेयर और साथ ही में स्टैटिक पोर्शन को। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगी, तो अब हम आते हैं ट्रिक वाले पोर्शन पे। तो देखिए ट्रिक में मैं आपको बताऊंगी ब्रिक्स के बारे में। तो ब्रिक्स जैसे कि आप सभी जानते हैं ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और यह साउथ अफ्रीका। तो इसमें अभी छः नए मेंबर जुड़े हैं, जो कि आपका अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरबिया और संयुक्त अरब अमीरात, जो कि दो हज़ार चौबीस से ब्रिक्स के नए सदस्य बन जाएंगे। तो आपको इस ट्रिक से याद रख सकते हो ए आई सी यू। ठीक है, सी जैसा आप कहते हैं ना देखने को सी कहते हैं, तो वैसे आप रख सकते हैं याद ए आई सी यू की जो ए आई है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये आपको देख रहा है। तो ए से आपका अर्जेंटीना, आई से आपका हो जाएगा क्या बताइए ईरान, एस से आपका सऊदी अरबिया, ई से आपका इजिप्ट और इथोपिया हो जाएगा और यू से आपका हो जाएगा यूनाइटेड अरब अमीरात। ठीक है, तो ये ट्रिक आप याद रख सकते हैं ब्रिक्स के देशों को याद रखने के लिए। ठीक है, पांच तो ऑलरेडी आपको ये याद हो गए ब्रिक्स से ही, और बाकी छः ये आप याद रख सकते हैं ए आई सी यू से। ठीक है, उसके बाद हम जानते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बारे में। देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका में चार देश आते हैं, जो कि आपका जिबूती, इरिट्रिया, इथोपिया और सोमालिया शामिल हैं। आपसे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कैसे भी कर कर कि इनमें से कौन सा हॉर्न ऑफ अफ्रीका का हिस्सा है, कौन सा अफ्रीका का हिस्सा नहीं है। तो आपको चारों ही देश याद रखने हैं, कौन कौन से, इरिट्रिया, जिबूती, सोमालिया और आपका इथोपिया। ठीक है, क्योंकि इनका जो ज्योग्राफिकल आप लोकेशन देखेंगे ना, तो ये कुछ शेप की, इनकी जो शेप है ये कुछ ऐसे सींग की तरह ही दिखाई देती है, तो इसीलिए इसको नाम देते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बारे में। तो ध्यान रखेंगे ये कौन कौन से हैं, जिबूती, इरिट्रिया, इथोपिया और सोमालिया। तो इसको भी आप ऐसे याद रख सकते हैं। ठीक है, तो यह भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब मैंने Telegram पे आपसे डिस्कस किया था कि मैं आपको कुछ करंट के साथ साथ कुछ स्टैटिक पोर्शन भी डिस्कस करूंगी। तो देखिए वो कुछ इस तरीके से था, जैसे कि अभी हाल ही में आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में एंटी डिफेक्शन लॉ यानी कि दल बदल कानून काफ़ी न्यूज़ में है, तो मैं उसको अलग से आपके लिए एक्सप्लेन कर दूं कि दल बदल कानून ये कौन से आर्टिकल में है, कब इसको शामिल किया गया, क्या इसके अंदर होता है, कैसे किसी आ, मतलब पर्सन पे एंटी डिफेक्शन लॉ लगता है, तो मैं कुछ इस तरीके से आपके साथ डिस्कस करूँ। इसके अलावा एक और एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ, जैसे कि अभी कोलिजन हुआ था ट्रेन का, ठीक है, तो उसमें कवच सिस्टम आपने सुना होगा, न्यूज़ में था। तो कवच सिस्टम क्या है, कैसे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, तो कवच सिस्टम क्यों वहाँ पर जो उड़ीसा में हुआ था या फिर जो अभी ट्रेन कोलिजन हुआ है आंध्र प्रदेश में, तो उसमें क्यों ये सक्सेसफुल नहीं हुआ है, तो ये सब चीज़ मैं आपसे डिस्कस करने के लिए सोच रही थी। तो आप क्या चाहते हैं कि ये डिस्कस हो या नहीं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या फिर नॉर्मल आपका करंट अफेयर भी हम कंटिन्यू रखें, ठीक है। जो भी आपका फीडबैक रहेगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और आपका लास्ट क्लास का क्वेश्चन था कि प्रतिष्ठित बैलन डी'ओर अवार्ड ये मिला है लियोनेल मेसी को, और आज के लिए आपका क्वेश्चन है कि स्लोवाकिया के नए प्रधानमंत्री ये कौन बने हैं। इसका जो भी आंसर है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, have a good day.